Hello everyone, let's learn how to insert organogram of an organization in Microsoft Word. ठीक है, ये भी हम Smart Art के तहत करते हैं। In order to insert Smart Art आप insert menu पर क्लिक करें, Smart Art का कमांड सेलेक्ट करें और फिर यहाँ पे देखिए ये Smart Art graphic के मुख्तलिफ ऑप्शंस डिस्प्ले हो रहा है। चूँकि मैं एक ऑर्गेनाइजेशन का ऑर्गेनोग्राम इंसर्ट कर रहा हूँ तो मैं हायरार्की वाला ऑप्शन सेलेक्ट करूँगा और फिर यहाँ पे हायरार्की के मुख्तलिफ लेआउट डिस्प्ले हो रहे हैं। ठीक है, मैं पहला वाला लेआउट सेलेक्ट करूँगा जिसका टाइटल है Organization Chart. इसको सेलेक्ट करके मैं ओके करूँगा तो ये एक मतलब Smart Art graphic screen पे डिस्प्ले हो जाता है, इंसर्ट हो जाता है। मैं इसमें अगर कोई एडिटिंग करना चाहूँ तो यहाँ से डायरेक्टली भी कर सकता हूँ। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करके ये देखिए ये एक्टिव हो जाता है, मैं यहाँ पे टेक्स्ट इंसर्ट कर सकता हूँ, लेकिन मैं यहाँ से करूँगा। मैं जब यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये जो Smart Art graphic का एडिट डायलॉग बॉक्स है ये एक्टिव हो जाता है। अब मैं फ़र्ज़ कर लेता हूँ कि इस ऑर्गेनाइजेशन का जो हेड है वो सेक्रेटरी है। ठीक है, सेक्रेटरी के मातहत एक अफसर है जिसको मैं एज्यूम करता हूँ कि उसका टाइटल है स्पेशल सेक्रेटरी। ठीक है, अब स्पेशल सेक्रेटरी के अंडर दो एडिशनल सेक्रेटरी काम कर रहे हैं तो वो मैं एंटर करूंगा, लेकिन कर्सर नीचे लाने के लिए जो नीचे के जो टेक्स्ट बॉक्स है इनको एक्टिवेट करने के लिए मैं इंटर प्रेस नहीं करूंगा, बल्कि डाउन एरो से मैं अपने कर्सर को नीचे ले आऊंगा। ठीक है, तो मैं फ़र्ज़ कर लेता हूँ कि एक एडिशनल सेक्रेटरी 1 है, ठीक है, और दूसरा जो है वो एडिशनल सेक्रेटरी 2 है। ठीक है, अब मैं फ़र्ज़ कर रहा हूँ, मैं ये एज्यूम कर रहा हूँ कि दोनों एडिशनल सेक्रेटरी के अंडर दो दो डिप्टी सेक्रेटरीज काम कर रहे हैं। तो पहले मैं एडिशनल सेक्रेटरी 1 के मातहत जो दो डिप्टी सेक्रेटरीज हैं उनकी एंट्री करूँगा। तो इसके लिए मैं अपना कर्सर एडिशनल सेक्रेटरी 1 के एंड पे लाऊंगा और फिर एक दफ़ा इंटर प्रेस करूँगा। चूँकि डिप्टी सेक्रेटरी जो है वो एडिशनल सेक्रेटरी के मातहत अफसर है, तो the box of the deputy secretary will be demoted to the text box of additional secretary 1। तो डिमोट करने के लिए मैं एक दफ़ा टैब की प्रेस करूंगा और फिर यहाँ पे मैं टाइप करूंगा डिप्टी सेक्रेटरी 1। ठीक है, अब एक बार इंटर प्रेस करूंगा ताकि एक नया टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट हो जाए और फिर यहाँ पे लिखूंगा डिप्टी सेक्रेटरी 2। ठीक है, अब मैं एडिशनल सेक्रेटरी 2 के मातहत जो दो डिप्टी सेक्रेटरीज है तो मैं उनकी एंट्रीज करूंगा। तो इसके लिए मैं अपना कर्सर एडिशनल सेक्रेटरी 2 के एंड पे लाऊंगा, एक बार एंटर प्रेस करूंगा और the text box of the deputy secretary will be demoted to the text box of additional secretary. तो टेक्स्ट बॉक्स को डिमोट करने के लिए मैं एक बार टैब की प्रेस करूंगा। ठीक है, यहाँ पे मैं एंट्री करूंगा डिप्टी सेक्रेटरी 1 और डिप्टी सेक्रेटरी 2। ठीक है, अब मैं सपोज कर रहा हूं कि डिप्टी सेक्रेटरी 1 के अंडर भी दो सेक्शन ऑफिसर हैं और डिप्टी सेक्रेटरी 2 के मातहत भी दो सेक्शन ऑफिसर है। तो पहले मैं डिप्टी सेक्रेटरी 1 के एंड पे अपना कर्सर लेके आऊंगा और एक बार इंटर प्रेस करूंगा। अब चूंकि सेक्शन ऑफिसर मातहत अफसर है डिप्टी सेक्रेटरी का, तो मैं सेक्शन ऑफिसर के टेक्स्ट बॉक्स को डिमोट करूंगा तो to the text box of deputy secretary 1। ठीक है, तो डिमोट करने के लिए मैं एक बार टैब की प्रेस करूंगा। तो सपोज मैं यहाँ पे लिखता हूँ सेक्शन ऑफिसर 1 और फिर मैं एक बार इंटर प्रेस करूंगा ताकि एक नया टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट हो जाए और फिर मैं लिखूंगा सेक्शन ऑफिसर 2। ठीक है, अब मैं ये चाहता हूँ कि डिप्टी सेक्रेटरी 2 के अंडर भी मैं 2 सेक्शन ऑफिसर्स की एंट्रीज करूँ, तो मैं डिप्टी सेक्रेटरी 2 के एंड पर क्लिक करके अपना कर्सर ले आऊंगा और एक बार इंटर प्रेस करूंगा। ठीक है, and this text box will be demoted to the text box of deputy secretary 2। तो डिमोट करने के लिए टैब की प्रेस करूंगा, ये सेक्शन ऑफिसर 1 टाइप करूंगा। ठीक है, और फिर एक बार इंटर प्रेस करूंगा ताकि एक और डायलॉग बॉक्स क्रिएट हो जाए और फिर सेक्शन ऑफिसर 2 टाइप करूंगा। ठीक है, ये हो गया। अब सपोज मैं इन दो डिप्टी सेक्रेटरीज के नीचे भी दो दो सेक्शन ऑफिसर्स की एंट्री करना चाहता हूं, जो डिप्टी सेक्रेटरी 1 के मातहत होंगे और डिप्टी सेक्रेटरी 2 के मातहत होंगे। तो डिप्टी सेक्रेटरी 1 के एंड पर अपना कर्सर लेके आऊंगा, इंटर प्रेस करूंगा और एक बार टैब की प्रेस करूंगा ताकि ये टेक्स्ट बॉक्स डिमोट हो जाए डिप्टी सेक्रेटरी 1 को, because section officer is a subordinate officer of the deputy secretary 1। ठीक है, तो मैं टैब की प्रेस करता हूँ, ये डिमोट हो जाता है। यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ सेक्शन ऑफिसर 1, फिर एक बार इंटर प्रेस करता हूँ ताकि एक नया टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट हो जाए और यहाँ पे मैं लिखता हूँ सेक्शन ऑफिसर 2। ठीक है, अब मैं डिप्टी सेक्रेटरी 2 के तहत भी दो सेक्शन ऑफिसर की एंट्रीज करना चाहता हूँ, तो डिप्टी सेक्रेटरी 2 के एंड पर क्लिक करके अपना कर्सर लेके आऊँगा, एक बार इंटर प्रेस करूँगा, टैब की प्रेस करूंगा ताकि सेक्शन ऑफिसर का टेक्स्ट बॉक्स डिमोट हो जाए to the text box of deputy secretary 2। ठीक है, तो सेक्शन ऑफिसर 1, और इंटर, ताकि नया dialog box create, text box create हो जाए, और सेक्शन ऑफिसर 2। ठीक है, ये हो गया मेरा ऑर्गेनोग्राम कंप्लीट। इस तरह मैं इसमें मुख्तलिफ एंट्री भी कर सकता हूँ। ये टेक्स्ट बॉक्स इजाफी है, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, तो एंड पे क्लिक करके मैं बैक स्पेस प्रेस करूँगा ताकि ये ख़त्म हो जाए। ठीक है, ये ख़त्म हो गया। अब आप देख सकते हैं कि ये एक ऑर्गेनोग्राम क्रिएट हो गया है। ठीक है, इसकी जिस तरह जैसे ही मैं हाइट या विड्थ इंक्रीज़ करता हूँ तो टेक्स्ट प्रॉपरली अकॉर्डिंगली अलाइन होता है। मैं होम पे आके इस पर मुख्तलिफ फॉर्मेट्स अप्लाई कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल इसका साइज़ में इनकी टेक्स्ट साइज़ में इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकता हूँ। ठीक है, इसको बोल्ड, इटालिक, अंडरलाइन भी कर सकता हूँ, left align, center align, right align और जस्टिफाई भी कर सकता हूँ, और इसका फॉन्ट स्टाइल भी चेंज कर सकता हूँ। ठीक है, मैं थोड़ा सा इसकी वेट में मज़ीद इजाफ़ा करता हूँ, ठीक है, ताकि ये टेक्स्ट प्रॉपरली अलाइन हो जाए। ठीक है, इसकी साइज़ में भी थोड़ी सी मज़ीद कमी करता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं 10 रखता हूँ। ठीक है, तो आप देख सकते हैं, ये देखिए सेक्रेटरी, सेक्रेटरी का मातहत अफसर, स्पेशल सेक्रेटरी, फिर स्पेशल सेक्रेटरी के मातहत दो अफसरान, एडिशनल सेक्रेटरी 1 और एडिशनल सेक्रेटरी 2, एडिशनल सेक्रेटरी 1 के मातहत दो अफसरान, ठीक है, और एडिशनल सेक्रेटरी 2 के मातहत दो अफसरान, फिर हर डिप्टी सेक्रेटरी के मातहत दो अफसरान और हर डिप्टी सेक्रेटरी के मातहत दो अफसरान। तो इसी तरह हम फिर इस पर और भी फॉर्मेट अप्लाई कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे डिज़ाइन पे मैं अगर क्लिक करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ से फिर मुख्तलिफ ऑप्शंस मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ, मुख्तलिफ लेआउट मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ। ठीक है, यहाँ पे मैं अगर क्लिक करता हूँ, मोर लेआउट का ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ, हायरार्की पर क्लिक करता हूँ, तो यहाँ से मैं कोई भी फॉर्मेट सेलेक्ट कर सकता हूँ। सपोज़ मैं ये वाला करना चाहता हूँ, तो ये देखो अभी ये चेंज हो गया है, उस फॉर्मेट के मुताबिक हो गया है। मैं इसका कलर थीम भी चेंज कर सकता हूँ। ठीक है, ये देखिए डिफरेंट कलर थीम्स मैं रख सकता हूँ, जो भी आपको पसंद आए आप वो सेलेक्ट करें। ठीक है, इसका ये देखो स्टाइल भी मैं चेंज कर सकता हूँ यहाँ से। ये देखिए जिस जिस स्टाइल पे हम अपना माउस पॉइंटर लेके जाते हैं तो ये हमें प्रीव्यू में दिखाता है कि वो किस तरह दिखाई देगा। ठीक है, आपको आपका जो फेवरेट हो, आपको जो पसंद है तो आप वो सेलेक्ट करें। सपोज़ हम चाहते हैं कि इसमें जो चेंजेस करने के बाद हम चाहते हैं कि ये फिर अपनी नॉर्मल स्टेट में आ जाए, तो मैं यहाँ पे रीसेट ग्राफिक के कमांड पे क्लिक करता हूँ तो ये अपनी डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट में आ जाता है। ठीक है, आप देख सकते हैं। अब हम अपने स्मार्ट आर्ट ग्राफिक पर दीगर जो हायरार्की के लेआउट है बारी बारी अप्लाई करते हैं और देखते हैं कि फिर हमारा जो स्मार्ट आर्ट ग्राफिक है या हमारी ऑर्गेनाइजेशन का ऑर्गेनोग्राम है, हायरार्की है, ये किस तरह दिखाई देता है। ठीक है, तो इसके लिए आप अपने स्मार्ट आर्ट ग्राफिक को सेलेक्ट करें, डिज़ाइन मेन्यू पर क्लिक करें और फिर यहाँ से लेआउट के कमांड पर क्लिक करें। अगर हम इस ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं जिसको organization chart कहते हैं, तो हमारा जो स्मार्ट आर्ट ग्राफ है ये इस तरह दिखाई देता है। मैं ज़रा इसकी जूम कम करता हूँ, फिर देखता हूँ कि ये किस तरह दिखाई देता है। ठीक है, आप देख सकते हैं। अगर मैं ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, तो ये इसके इसमें फिर मैं मुख्तलिफ ऑफिस बियरर के डेजिग्नेशन के साथ साथ उनके नाम भी लिख सकता हूँ, ठीक है। तो मैं ये सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा जूम करता हूँ ताकि ये साफ नज़र आए। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं सेक्रेटरी का नाम इंसर्ट करना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे सपोज़ सेक्रेटरी का जो नाम है वो ताहिर है, तो मैं ताहिर एंटर करता हूँ। सपोज़ मैं स्पेशल सेक्रेटरी का नाम भी एंटर करता हूँ, उनका नाम है अमजद, ठीक है। इसी तरह एडिशनल सेक्रेटरी फॉर एग्जांपल उनका नाम है असलम, ठीक है। तो इसी तरह तमाम ऑफिस बीयरर के डेजिग्नेशन के साथ साथ मैं उनके नाम भी ऐड कर सकता हूँ। अगर मैं ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, ये हाफ सर्कल organization chart है, तो इसमें ये देखें मैं थोड़ा सा इसका जूम कम करता हूँ, फिर आप देखें कि ये किस तरह दिखाई देता है, ठीक है। ये भी एक दिलकश और ख़ूबसूरत डिज़ाइन है, ठीक है। मैं अगर ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, तो इसमें फिर मैं उसके साथ साथ ऑफिस बियरर के पिक्चर्स भी इंसर्ट कर सकता हूँ, ठीक है, पिक्चर भी ऐड कर सकता हूँ। मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ ताकि साफ नज़र आए। फॉर एग्जांपल मैं सेक्रेटरी का पिक्चर भी ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। मैं फिर सेक्रेटरी की जो पिक्चर की फ़ाइल है उसको मैं लोकेट करूँगा फ्रॉम अ फाइल, ठीक है। फॉर एग्जांपल डेस्कटॉप से मैं कोई पिक्चर उठाता हूँ, ठीक है, तो ये देखिए यहाँ पे अब पिक्चर भी आ रहा है। इसी तरह हम तमाम ऑफिस बियरर के या मुख्तलिफ जो टाइटल है, डेजिग्नेशन है, उनके साथ मुतल्लिका ऑफिस बियरर की पिक्चर इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये भी देखिए ये एक organization chart है, ठीक है। ये वाला जो है ये टेब्यूलेटेड फॉर्म में फिर ऑर्गेनोग्राम बन जाता है, ठीक है, यानी ऑर्गेनोग्राम होगा, हायरार्की होगी, लेकिन ये टेब्यूलेटेड फॉर्म में होगी, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास ये एक डिज़ाइन है जो हॉरिजेंटल ऑर्गेनोग्राम है, हॉरिजेंटल हायरार्की है, ठीक है। आप देख सकते हैं ये भी एक खूबसूरत डिज़ाइन है। हम अगर ये वाला ऐड करते हैं, ठीक है, तो ये भी एक हॉरिजेंटल ऑर्गेनोग्राम या हायरार्की है। अब फॉर एग्जांपल मैं इन तीन टेक्स्ट बॉक्स पे कुछ फॉर्मेट्स अप्लाई करना चाहता हूँ, ठीक है, इन तीन फॉर्मेट्स पे, तो मैं इस पे फिर क्लिक करूँगा, फिर शिफ्ट की प्रेस करूँगा और उसको होल्ड रखूँगा और इसी तरह मैं दीगर टेक्स्ट बॉक्सेस भी सेलेक्ट करूँगा। अब इन टेक्स्ट बॉक्सेस पे जॉइंटली मैं मुख्तलिफ फॉर्मेट्स अप्लाई कर सकता हूँ, इनकी विड्थ में, इनकी हाइट में कमी बेशी कर सकता हूँ, ठीक है। इसके अलावा मैं मतलब इन तीनों टेक्स्ट बॉक्स पे स्पेशल फॉर्मेट्स अप्लाई कर सकता हूँ, मसलन इनके टेक्स्ट साइज़ में कमी बेशी कर सकता हूँ, ठीक है। इसी तरह फॉन्ट स्टाइल में चेंजेस कर सकता हूँ, ठीक है। इसके अलावा इसको बोल्ड, इटालिक और अंडरलाइन कर सकता हूँ, इसको लेफ्ट सेंटर लाइन और इस तरह ये सारे फॉर्मेट्स इस पर अप्लाई कर सकता हूँ, ठीक है। अब मैं सपोज करता हूँ कि मैं इन चारों टेक्स्ट बॉक्स पे कुछ फॉर्मेट अप्लाई करना चाहता हूँ, तो मैं इन चारों टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट करूँगा। फॉर एग्जांपल मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, शिफ्ट की प्रेस करूँगा और होल्ड रखूँगा और क्लिक करके इन चारों टेक्स्ट बॉक्सेस को मैं सेलेक्ट करूँगा। और अब इन चारों टेक्स्ट बॉक्सेस पे मैं मुख्तलिफ फॉर्मेट्स अप्लाई कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं इनकी फिल कलर चेंज कर सकता हूँ, ठीक है, जो भी कलर मुझे पसंद है वो मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ। होम मेन्यू पे आके जो टेक्स्ट कलर है ये भी चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। ये देखिए, ये प्रीव्यू में आपको नज़र आ रहा है कि वो टेक्स्ट कलर किस तरह होगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं इनकी साइज़ को भी इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकता हूँ, जो टेक्स्ट बॉक्स की विड्थ और हाइट है, ठीक है। इस तरह, तो इस तरह मैं अपनी हायरार्की, अपनी ऑर्गेनोग्राम पर मुख्तलिफ फॉर्मेट्स अप्लाई कर सकता हूँ, मुख्तलिफ डिज़ाइन चूज़ कर सकता हूँ, मुख्तलिफ लेआउट चूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। तो उम्मीद है आप हायरार्की को, ऑर्गेनोग्राम को इंसर्ट करना और इसको फॉर्मेट करना समझ गए होंगे। अगली वीडियो में हम स्मार्ट आर्ट के तहत दीगर जो ऑप्शन है, जो लेआउट है, तो उन पर काम करना सीखेंगे। Thank you very much.